परिजय बाई, मुझे बहुत भूख लगी है लो मोना, इसे खा लो, तुमारी भूख मिट जाएगी मोना, क्या तुम अनुमान लगा सकती हो, कि प्रते दिन हम जो खाना खाते हैं, वो कहां से आता है? नहीं भाई, मैं केवल इतना जानती हूँ, कि खाना हमें पेट पौधों से मिलता है, पर कैसे मिलता है, मैं नहीं जानती भाई, तुम बताओ न बच्चों, इस पार्ट के अंतरगत हम खादे पदार्थों की विविदता के बारे में चानेंगे, और जानेंगे कि ये कहां से आता है? उद्देश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करदे में सक्षम हो जाएंगे भोजन के विभिन प्रकारों को पहचानना भोजन को परिभाशित करना खादे समगरी और उनके सुरोतों के बारे में जानना खादे के रूप में पौधों के विभिन भागों को पहचानना खादे के रूप में विभिन जन्तु उत्पादों पर चर्चा करना जन्तु क्या खाते हैं ये समझना जन्तुओं के प्रकारों को उनके खाने की आदतों के आधार पर जानना जैसे शाकाहारी, मांसाहारी और सर्वहारी विभिन्ने खादे पदार्थ जरा इस भोजन को देखे आपने क्या देखा इस प्लेट में विभिन प्रकार के खाद्य पदार्थ हैं और प्रतेक खाद्य पदार्थ एक से अधिक संघटक से मिलकर बना हुआ है जैसे रोटी, गिहुं के आटे को पानी के साथ गूंद कर बनाई जाती है इसी तरह दाल, दलहन, पानी, नमक और अन्य मसालों को मिला कर बनाई जाती है खाद्य पदार्थ और उनके स्रोट जैसे कि हम पहले ही चर्चा कर चुके हैं कि उर्जा प्राप्ती के लिए हमें भूजन की आविशक्ता होती है और जब हमें भूख लगती है तब अपना पेट भरने के लिए भी भूजन की आविशक्ता होती है हम भूजन को ऐसे पौस्टिक पदार्थ के रूप में परिभाशित कर सकते हैं जिसे जीवन को बनाय रखने के लिए उर्जा प्रदान करने के लिए पृध्धी एवं विकास को पढ़ावा देने के लिए खाया, पिया या अन्ने रूप में शरीर के अंदर लिया जाता है भूजन कहां से आता है? अब हम इस बात पर चर्चा करेंगे कि खाने के लिए विबिन खादे पदार्थों को हम कहां से प्राप्त करते हैं? ज्यादा तर खादे पदार्थ हम पेड़ पौधों से प्राप्त करते हैं, जैसे सबजियां, फल, गेहुं का आटा, दाल, मक्की का चिवडा, ब्रेड, वनस्पती तेल, आदी कुछ भोजे पदार्थ हम जन्तों से भी प्राप्त करते हैं, जैसे दूध, दही, मक्कन, घी, अंडे आदी, मचली, चिकन, गोमांस यानि बीफ, सुरकमांस यानि पौर्क, आदी भी जन्तों से प्राप्त किया जाता है भोजन के रूप में पौधे के भाग और जन्तों उत्पाद हम जानते हैं कि अधिकांश भोजन हमें पौधों से ही प्राप्त होता है पौधों के विभिन भाग हमें अलग-अलग प्रकार के खादे पदार्थ देते हैं हम पालक, सर्सों, फेनुग्रीक, सलाद आदी की पत्तियां खाते हैं बहुत से पौधों के फल, फल और सबजियों के रूप में खाये जाते हैं बीजों को अनाज, मसाले, अंकुरिद डालों के रूप में और वनस्पती तेल निकालने के लिए इस्तिमाल किया जाता है कुछ पौधों के तने और जड़ों को भी सबजियों के रूप में इस्तिमाल किया जाता है आत्म मोलियांकन, निनलिखित का मिलान करें भोजन के रूप में पौधे के भाग और जन्तू उत्पाद जैसे हम पहले ही चर्चा कर चुके हैं कि अधिकांश भोजे पदार्थ हमें पौधों से ही मिलते हैं जन्तू भी हमें कुछ महदपून उत्पाद प्रदान करते हैं जिने हम प्रती दिन उप्योग में लाते हैं जैसे दूद, दही, घी, अंडे आदी हमें दूद, गाए, भैंस, बक्री से यहां तक की रेगिस्तान में उंट से भी मिलता है मुर्गियों और बत्तकों से हमें अंडे मिलते हैं मुर्गा, बक्री, उंट आदी से मीट मिलता है मचली और जींगा भी खाया जाता है और मधु मख्यी हमें शहद देती है जन्तू क्या खाते हैं? क्या आप जामते हैं कि जन्तूओं को उनके आहार सम्मंधी आदतों के आधार पर तीन प्रकार में बाटा जा सकता है ये हैं शाकाहारी, मासाहारी और सर्वहारी शाकाहारी वे जीव होते हैं जो केवल पेड़ पौधों को खाते हैं उधारण गाए, भैस, बकरी, हिरन, हाथी, आदी मासाहारी वे जीव होते हैं जो केवल दूसरे जानवरों को खाते हैं उधारण सिंग, बाग, जगुआर, सियार, आदी जबकि सर्वहारी जन्तूओं, पौधों और जानवरों दोनों को खाते हैं उधारण, कुत्ता, कववा, आत्म मूलियांकन प्रश्नों को पढ़िये तथा निम्निलिखित विकल्पों में से सही चित्र पर क्लिक करें सारांश आईए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संग्षेप में दोहराएं कोई भी पौश्टिक पदार्थ, जिसे जीवन को बनाए रखने के लिए उर्जा प्रदान करने के लिए वृध्धी एवं विकास को बढ़ावा देने के लिए खाया, पिया या अन्य रूप में शरीर के अंदर लिया जाता है, भोजन कहलाता है पौदे भोजन का मुखिसरोथ होते हैं हमें जन्तों से भी भोजन प्राप्त होता है शाकाहारी वेजीव होते हैं जो केवल पेड़ पौधों को खाते हैं मांसाहारी वेजीव होते हैं जो केवल दूसरे जानवरों को खाते हैं जबकि सर्वहारी जंदू पौधों और जानवरों दोनों को खाते हैं।